अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। Dua Info TV की एक और नई वीडियो में खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा किस्सा सुनाने जा रही हूँ जिसे सुनकर आप लोगों का ईमान और भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो उसे लाइक करें, कमेंट करें और जो भी मेरे चैनल पे न्यू है काइंडली चैनल को subscribe करें। तो चलें बिना टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। एक yahudi ने अपने बेटे से कहा, जाओ बाज़ार से सौदा ले आओ। वो चला गया, लेकिन बाज़ार में जा रहा था तो उसकी नज़र हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र उस लड़के पर पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र का इतना असर हुआ कि वो लड़का वहीं पर बैठ गया और काफ़ी देर तक बैठा रहा। वो लड़का yahudi था। उसका बाप कभी अंदर जाता कभी बाहर आता कि लड़का कहाँ रह गया, अभी तक आया नहीं, सूरज गुरूब हो गया है और मगरिब होने लगी है। लड़का शाम को घर आया तो बाप ने गुस्से से कहा कि ए नादान, तू कहाँ रह गया था? मैंने कहा था कि जल्दी आना और तूने इतनी देर लगा दी, और सौदा कहाँ है? मैंने तो सौदा लेने के लिए भेजा था। तो वो लड़का बोला कि मैं सौदा ख़रीद आया हूँ। तो उसका बाप हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगा कि कहाँ है सौदा? बेटा बोला, बाबा यकीन करें मैं सौदा ख़रीद लाया हूँ। बाप फिर उसकी तरफ देखने लगा और कहने लगा कि कहाँ है सौदा? बेटे ने कहा, बाबा मैं आपको क्या बताऊं कि मैं क्या सौदा ख़रीद कर लाया हूँ। बाप ने कहा, चल छोड़, रहने दे। वो लड़का रोज़ाना नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठने लगा। वो yahudi का इकलौता बेटा था और बहुत ही प्यारा था, इसलिए yahudi ने उस लड़के को कुछ नहीं कहा। कुछ दिनों के बाद वो लड़का बीमार हो गया और इतना बीमार हुआ कि कमज़ोरी की वजह से करवट लेना भी उसके लिए मुश्किल हो गई और करीबुल मर्ग हो गया। yahudi बहुत परेशान हुआ और भागा हुआ हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि मैं yahudi हूँ, मुझे आपसे कोई इत्तफाक नहीं, लेकिन मेरा बेटा आपको दिल दे बैठा है और करीबुल मर्ग है, आपको दिन रात याद कर रहा है। क्या ऐसा मुमकिन है कि आप इस दुश्मन के घर आके एक नज़र उसको देख लें, क्योंकि उसकी और कोई तमन्ना नहीं, वो आपका दीदार करना चाहता है। आपने तमाम सहाबा कराम से इरशाद फरमाया कि तुम लोग भी साथ चलो, जाकर अपने आशिक का दीदार करते हैं और उसे भी अपना दीदार करवाते हैं। आखिरी लम्हा है, आंखें बंद होने से पहले हम उसे कुछ देना चाहते हैं, चलो चलते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम जब उस लड़के के घर पहुँचे तो देखा लड़के की आंखें बंद थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उसकी पेशानी पर रखा तो लड़के की आंखें खुल गई, जैसे ज़िंदगी लौट आई हो, जिस्म में ताकत आ गई। आंखें खोली, रुख़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नज़र पड़ी, हल्की सी चेहरे पर मुस्कुराहट आई।
लब खिल गए, मुस्कुराहट फैल गई। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बस अब कलमा पढ़ लो। लड़का अपने बाप का मुंह तकने लगा। वो यहूदी बोला, मेरा मुंह क्या तकता है? अबुल कासिम इब्ने अब्दुल्ला जो कहते हैं वो कर ले। लड़का बोला, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। आपने फरमाया, बस तुम कलमा पढ़ लो, फिर मैं जानूं और जन्नत जाने। तुम मेरे हो जाओ, जन्नत में ले जाना मेरा काम है। लड़के ने कलमा पढ़ा। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह पर पहुंचा तो रूह परवाज़ हो गई, लब खामोश हो गए और आंखें बंद हो गईं। लड़के का बाप जो कि यहूदी था बोला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं और आप दोनों मुखालिफ हैं। ये लड़का अब मेरा नहीं रहा, ये इस्लाम की अमानत है। अगर काशान नबूवत से इसका जनाजा उठे तो तभी इसकी इज़्ज़त है, ले जाएं इसको। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम से फरमाया कि इस बच्चे के जनाजे को उठाओ, इसे कंधा दो और इसे ले जाओ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी के घर से निकले तो ये कहते हुए जा रहे थे, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात की हैं जिसने इस बच्चे को मेरी वजह से आग से निजात दी। कब्र तैयार हुई, कफन पहनाया गया। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर तशरीफ़ ले गए और काफ़ी देर तक खड़े रहे। फिर अपने हाथों से उस लड़के की मैयत को कब्र में उतारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कब्र से बाहर आए तो चेहरे पर थोड़ी जर्दी छाई थी, थकन महसूस हो रही थी। सहाबा कराम ने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप कब्र में अपना पाँव मुबारक पूरा क्यों नहीं रख रहे थे, कि क्या माजरा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र में बेपनाह फरिश्ते आए हुए थे और मुझे डर था कि कहीं मेरा पाँव उनके पाँव पर ना आ जाए। फिर सहाबा कराम ने पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कब्र के अंदर क्यों गए थे, हम चले जाते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने उस लड़के को कहा था कि मैं तेरी कब्र को जन्नत बनाऊंगा, बस उसी कब्र को जन्नत बनाने के लिए मैं कब्र के अंदर चला गया था। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। तो सामीन कराम, क्या मुकाम होगा उस आशिक की मैयत का जिसको असहाब कराम जैसी अजीम हस्तियाँ कांधा दे रही हों और आगे आगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हों। तो सामीन कराम, आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे दूसरों तक लाजमी पहुंचाएं। हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी सारे लोगों की इस्लाह हो जाए और वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाएं। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे, आमीन सुम्मा आमीन। मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।